Hello students, welcome back my YouTube channel drawing 78। बच्चों, आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे आयत में पीले कनेर के पुष्प, उसकी कलियों और पत्तियों पर आधारित आलेखन बनाना। आलेखन में हम लोग हंस पक्षी की एक अलंकारिक आकृति को भी समायोजित करेंगे। देखिए, हमारे द्वारा बनाया गया आयत की लंबाई है 18 सेंटीमीटर, जबकि चौड़ाई है इसकी 12 सेंटीमीटर। यहाँ पर हम एक टहनी बनाएंगे जिससे जुड़ा हुआ लगभग बीचों बीच में एक फूल बनाएंगे। फूल के नीचे यहाँ पर हंस बनाएंगे। इन कोनों में हम लोग एक एक कली बना देंगे। तो आइए सबसे पहले हम टहनी बनाते हैं। टहनी की मोटाई आर पार बराबर होनी चाहिए। अब हम यहाँ पर कनेर का फूल बनाएंगे। ये पंखुड़ियों का पिछला हिस्सा है जो हल्का सा धानी रंग का होता है। यहाँ पर पुष्प के बाह्य दल बनाते हैं जो संख्या में पाँच होते हैं। हमें चार दिखाई दे रहे हैं। एक पुष्प के पीछे की ओर है जो नहीं दिख रहा है। अब हम यहाँ से पंखुड़ियों का अगला हिस्सा बनाएंगे। ऐसे ही इस रेखा को आगे बढ़ाते हैं और फिर अंदर की ओर लाकर मोड़ देते हैं। बिल्कुल इसी प्रकार इस रेखा को भी आगे बढ़ाकर एक पंखुड़ी और बना देते हैं। दो पंखुड़ियाँ उस ओर भी दिखाई दे रही हैं जो बहुत ही कम दिख रही हैं। इस प्रकार देखिए पुष्प में पांच पंखुड़ियाँ बन गईं। फूल के नीचे खाली जगह में हंस को बना लेंगे। यहाँ पर हंस का सिर हो जाएगा। गर्दन जैसे जैसे नीचे आती है थोड़ी मोटी होती जाती है। अब हम इसका पंख बनाएंगे। यहाँ पर ऊपर को झुकी हुई चोंच और ये बड़ी सी हंस की आंख हो गई। यदि चाहें तो इस खाली जगह में इसका दूसरा पंख भी बना सकते हैं जो कि बहुत कम दिखाई दे रहा है। हंस के शरीर पर कुछ डिजाइन बना दी जाती हैं जो कि देखने में बहुत ही अलंकारिक लगती हैं। आप इनको डायरेक्ट कलर से भी बना सकते हैं। हल्की सी डिजाइन यहाँ गले में भी बना देंगे।
अब देखिए बच्चों, इसी टहनी को आगे बढ़ाते हैं, जिसमें यहाँ पर कली लगाएँगे। इसकी कली पहले तो कम चौड़ी, बीच में ज़्यादा चौड़ी और आगे नुकीली रखते हैं। एक कली इस कोने पर भी बनाएँगे। पहले तो तीन बाह्यदल बनाएँगे, जो कि पाँच की संख्या में होते हैं। तीन दिख रहे हैं और दो नहीं दिख रहे हैं। इन्हीं से निकलती हुई कली बनाते हैं। एक कली इस कोने पर भी बना सकते हैं। इस प्रकार देखिए बच्चों, तीन कलियाँ हो गई, एक बीच में फूल बन गया है। अब हम खाली जगहों में पत्तियाँ बना देंगे। एक तो पत्ती ये हो जाएगी, जो कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा चौड़ी होगी। पत्ती के बीच में सिराएँ बना लेते हैं। इनको आप डायरेक्ट कलर से भी बना सकते हैं। यदि चाहें तो इनको और भी घनी कर सकते हैं। एक पत्ती इस जगह में बनाएँगे जो कि सीधी ना होकर मुड़ी हुई है। इस प्रकार की पत्तियाँ आलेखन में बहुत ही अलंकारिक लगती हैं। ऐसी ही एक पत्ती यहाँ पर भी बनाते हैं। पहले मोड़ तक इसकी चौड़ाई बढ़ाते जाते हैं, उसके बाद फिर घटाते जाते हैं। यहाँ पर एक सीधी पत्ती बना लेते हैं। जितनी चौड़ाई इधर है उतनी ही इधर भी रखते हैं। इस कोने पर कली ना बनाकर हम एक पत्ती ही बनाए ले रहे हैं। एक पत्ती और यहीं से निकलती है जो कि इस तरफ को मुड़ गई।
एक मुड़ी हुई पत्ती इस जगह में बना लेते हैं। अब इस खाली जगह में भी एक पत्ती चाहें तो हम बना सकते हैं। एक सीधी पत्ती इस जगह में भी बना सकते हैं। चलिए एक पत्ती यहाँ बनाते हैं जो कि पंख के उस पार है, पूरी हमें नहीं दिखाई दे रही है। इस प्रकार देखिए आलेखन में पर्याप्त पत्तियाँ बन चुकी हैं। इन खाली स्थानों में कुछ ऐसी अलंकारिक आकृतियाँ बना देंगे जो देखने में बहुत ही आकर्षक लगेंगी और बनाने में बहुत ही सरल होंगी। देखिए जहाँ पर जैसी जगह होती है वहाँ पर वैसी ही डिजाइन बनाते चले जाते हैं। तो इस प्रकार देखिए बच्चों, आलेखन बनकर तैयार हो जाता है। अब थोड़ा खूबसूरत लगने के लिए मैं इसकी शेडिंग किए दे रहा हूँ, लेकिन आपको शेडिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि आपको कलर तो करना ही होगा। ये जो हंस के शरीर पर मैंने भिन्न भिन्न प्रकार की डिज़ाइन बनाई हैं, इन्हें आपको पहले ही बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप यदि इन्हें बनाना चाहें तो डायरेक्ट कलर से भी किसी महीन ब्रश से बना सकते हैं। आलेखन को एक बार हम थोड़ा और गहरा किए दे रहे हैं ताकि दिखने में और भी आकर्षक लगने लगे।
तो इस प्रकार बच्चों आयत में पीले कनेर के पुष्प, उसकी कलियों और पत्तियों पर आधारित एक आकर्षक आलेखन बनकर तैयार हो गया है, जिसमें हमने हंस पक्षी की भी एक अलंकारिक आकृति को समायोजित किया है। यदि आपको हमारा आलेखन पसंद आया है तो इसको लाइक करें, अपने मित्रों में शेयर करें और यदि चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर लें।